राधे राधे दोस्तों आज हम आपको सुनाएंगे एक बहरी लड़की की बहुती दुख भरी कहानी अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें सबिस्क्राइब करें और शेयर करें उत्तर परदेश के एक गाउं में एक परिवार रहता था जिसमें दादा दादी मा बड़ी बहन और बड़े भाई के बाद तीसरे नमबर पर ये लड़की पैदा हुई थी और उसके बाद उसका एक छोटा भाई मा और बाकी बहन भाई तो बहुत सुन्दर थे और उन्हें मा बाप का और दादा दादी का प्यार भी खूम मिलता था लेकिन तीसरे नमबर की जो लड़की थी वो सामली सी थी दुबली पतली थी जिसे कम सुनाई भी देता था कम सुनने की वजए से उसे सब बहरिया ही बुलाते थे वो कहते हैं न कि ना सकल अच्छी और ना ही किसमत अच्छी उस लड़की का पिता फोज में था तो जब छुट्टी मिलती तब आया करता था और जब ये चार साल की थी तो बेचारी के सिर से पिता का साया भी उठ गय वैसे इस बहरिया का नाम तो चंचल रखा गया था कहते हैं कि जब ये पैदा हुई थी तब से इसके कान बेहते रहते थे कभी कबार डाक्टर को दिखा आते और दवाई ले भी आते थे तो बच्ची के स्कूल से सिकायत आती थी तो मा भी घर पर खूब कुटाई करती थी क्योंकि स्कूल में भी बच्ची को कुछ सुनाई नहीं देता था जिसके कारण मैडम समझती थी कि यह जो पढ़ने के बहाने लगाती है और उसे पीछे बैठा दिया करती थी कि बहुती आलसी लड़की है बिलकुल भी पढ़ाई नहीं करती और स्कूल में भी पिटाई ख परसंद नहीं करता था चंचल के साथ सब छोटे बड़े बेचारी का सम मजाग बनाया करते इसकूल में चंचल नाम बस रजिस्टर के लिए ही था कभी भूले भटके कोई उसे चंचल बुलाया करता और उसके पास आकर चंचल बोल देता तो बड़ी हैरान होती सब उसे च चिल्ला चिल्ला कर बात करते तो वो हिलते होटों को समझने में गलती कर जाती और गलत जबाव की वज़े से उसे और सजा मिल जाती छोटी सी बच्ची का आतम विश्वास को गया था वो चुपचाप मार खा लेती थी सजा में पूरा दिन मैडम उसे जो धूप में खड़ रखती थी और कभी कभी घर जाती तो खाना बना होता तो निकाल कर खा लेती भाई बेहन कोई भी उसकी परेशानी को नहीं समझता था उसे तंग करने का कोई भी भाई बेहन कोई भी मौका नहीं छोड़ते थे दादी, बाबा, बुवा, चाचा, चाची, मौसी, मामा और नानी सबका बैवार उसके साथ उपेक्षा पूर्ण था उसके किसी को कोई लगाव नहीं था वे तो उसके आंगन में एक नीवू का पेड़ था जिसकी छाया में वे घंटों उदास बैठी रहती थी कभी कुछ खेल लेती, बहुत कमी उसे मुस्कुराते हुए किसी ने देखा होगा, हंसी तो शायद ही उसे कभी आई होगी बेचारी को अपनी परेशानी समझने में ही सालों लग गए, पर घरवालों ने उसकी बिमारी को नजर अंदाज कर दिया, क्योंकि वो सुन्दर नहीं थी लोग गुलाव को तो पसंद करते हैं, पर उसके साथ काटो को अंदेखा कर देते हैं, लेकिन ह्याद तो उसकी कोई खुबसूरती ही नहीं थी, इसलिए मामला सुन्दर होने का तो थाई ही नहीं चंचल अब धीरे धीरे बड़ी हो रही थी, अपनी परेसानी अब वह समझ रही थी, बड़ी बेहन और दोनों भाईयों का छोटा मोटा काम उसके हिस्से में आ गया था, सबको खाना देना, चाय और पानी देना, छोटी सी लड़की इसकूल जाने से पहले और लोटने के बाद बस यही काम करती थी, उस पर भी कुछ गलती होने पर उसे मार पिटाई और गालियां मिलती थी, उसको देखकर वह बेचारी बड़ी दुखी रहती थी, उनके घर का चूला आंगन के एक कौने में था, वो जिस दिन चौका और चूला नहीं लीपती, उस दिन या तो सिभू का स्कूल जाना पड़ता, या रात की बासी रोटी खाने को मिलती, दूसरी कक्षा में पढ़ने वाली बित्ते भर की लड़की जादा से जादा साथ-ाथ बरस की रही होगी, पर इतना जुलुम शायद इसके सोतेले भाई-बैन या सोतेली मा भी नहीं करती, अब व फिर लकडिया लेने जाती, इसलिए उसे पढ़ने जाने का जो समय था, इसकूल जाने के लिए लेट हो जाती, जिससे बेचारी रोज इसके लिए रोज जो उसकी टीचर उसे कभी कबार मारती, या फिर उसको जो बाहर खड़ा कर देते, जिससे बच्चों और अध्यापक द्वारा उसका मजाक बनता, उसके रुके हुए आसू धैरिया का बांध तोड़ कर बह जाते, कभी कभी वे नीवू के पेड़ के पास आकर बैठती, तो कई बार थोड़ी दूर नीम की छाया में बैठ जाती, भले पेड़ पौदे, पर वे उसकी भावनाओं का क्या असर होता, स्कूल से रोज सिकायते मिलने से घर वाले परेसान हो गए थे, सब ने कहा कि घर बिठा दो, इसका कुछ नहीं होने का, फिर बच्चों के नाना नानी ने उन्हें समझाया, बैहरिया को बड़े अस्पताल में दिखा लाओ, नहीं तो इससे बिवा कौन करेगा, और बिवा नहीं हुआ, तो सारी जिंदगी तुमारी चाती पर मूं धलेगी, उन लोगों की बाते सुनकर उनकी कुछ समझ में आने लगा, और जब बहरिया दस साल की हो गई, तब उसके एक कान का ओपरेशन हुआ, दूसरे कान का ओपरेशन छे महिने बाद करवाने के लिए क रहा गया, कान में सुनने की मसीन भी लगा दी गई, धीरे धीरे वो सुनने लग गई, पर बहुती कम उसे सुनाई देता था, फिर भी कुछ नहीं से कुछ तो सुनने लगी थी, उनके दोनों बड़े भाई बलराम और छोटे शाम को पढ़ाने के लिए एक स्कूल का टीच धीरे धीरे चंचल की गाड़ी पटड़ी पर आने लगी, दूसरा ओप्रेशन कराने का किसी को ख्याल ही नहीं आया, बड़ी बेहन नंदनी बहुत हुश्यार थी, तो वह खुद ही पढ़ लिया करती थी, पढ़ने के बाद सब की बहरिया की डूटी लगा दी गई रोटी बनाने की, दस साल की लड़की के छोटे छोटे हाथ रोज ही जल जाते, तो वह रोती तो मा कहती, पता नहीं कौन से पाप किये थे, जो तुझ जैसी बेटी को जना, तुझे मेरी बेटी बना कर भेज दिया भगवान ने, मन तो करता है कि तुझे काट के नदिया में किया था कि लड़की को तेज आवाजों और सोर से बचा कर रखना, पर यहां तो सुबह से ही बेचारी पर गालियों की बोचार सिरू हो जाती थी, बिवाशादी में सब तयार होकर जाते, तो उसे साथ ले जाने में परिवार को सरम आती थी, मा कहती, मेरे तीनों बच्चे इतने सुन्दर हैं, तुझे कोई देखेगा तो क्या कहेगा, अरे मुझे अपनी बेजती नहीं करवानी है, उसके दादा दादी के पास उसकी माँ से अकेले छोड़ जाती, कैई कैई दिनों में वो लोग वापिस आते, दादा दादी की सेवा में बहरिया लगी रहती, फ लेके नीचे सीसी में नमक मिर्च छिपा कर रख लेती थी, जब उसे नमक और प्याज के साथ रोटी मिलती, तो वह चुप चाप रोटी खा लेती थी, उसने नीम के पेड के नीचे नीम से भी बतलाया करती, हम दोनों पेड उसकी बाते सुनते, और उसका मन किसी को गले ल लेती, पेड सूख जाते थे, उनकी कदर नहीं होती, तो वह ठुंट सा खड़ा रहता है, चंचल के लिए उसका घर ठुंटी थो था, दो फैर बाद जब बच्चे खटे होकर कोई ना कोई खेल खेलते, तो बुजुर्ग गपियाते हुए जुंड में बैठ जाते, तो रा आगे सरका कर खड़ी हो जाती थी, रात के बरतन साफ करवाकरी उसे बिस्तर मिलता था, फिर जब एक घंटा टूशन पढ़ने बैठती, पस महीं आराम था उस बच्ची के लिए, चंचल की पढ़ाई तो फिर भी ठीक चल निकली, इसकूल में हमेशा घबराई सी रहती थी वो अब किसी के साथ खेलने की या बात करने की कोशिस नहीं करती थी, चुपचाप एक कौना पकड़कर बैठ जाती, कोई एक लड़की नहीं थी जो उससे बात करने के लिए या उसके साथ खेलने के लिए त्यार हो, सोच सोच कर मन भर आता था उसका, बस्ते को पीट पर लटकाए नीचे देखते हुए चुपचाप स्कूल से घर और घर से स्कूल जाती, कैई बार सामने से किसी से टकरा जाती और गाली खा कर चल देती, कभी कभी तो लगता कि अच्छा है ये सुन नहीं सकती, एक दिन स्कूल में कोई सवाल टीचर ने ब्लैक बोर्ड पर आतम विश्वास था, टीचर ने देखा तो उसे बुलाया और उसने सही जवाब लिखा, तब भी टीचर ने उसे नाम से ना बुला कर कहा, बहरिया तू तो होश्यार हो गई है रे, साबाश, टीचर ने सब को ताली बजाने को भी कहा, सब बच्चे तालियां बजा रहे थ कि उसकी टीचर आज उससे खुस है, तब ही सब बच्चे तालिया बजा रहे हैं, उस दिन उसने देखा तो उसी खुसी की जो सीमा नहीं थी, वे दोड़कर जो अपने पेड के पास आई, और दोनों हातों से उस पेड को पकड़ लिया, और अपनी सारी बाते उस नीवू क पेड को बताने लगी, और कहने लगी, आज मैं बहुत खुस हूँ कि मैं आज जो इसकूल में मैंने एक सवाल हल किया है, वो जटपट मुह हाथ दोकर मा से खाना मागने लगी, मा ने कहा दाल रखी है, जाकर अपने लिए रोटी सेख ले, और पांच-छे जादा ही रोटी सेख कर रख देना, तेरे भाई आएगा, तो वे भी खा जाएगा, बेचारी की आदी भूग तो वैसे ही मर गई होगी, कम से कम उसे तो यही लगा था कि मा रोटी बना कर रखेगी, लेकिन उसने चूला जलाया, फिर रोटी बनाई, और उसकी बड़ी बहन और बड़े भा का दोफेर का स्कूल था, तो वे खा कर जाते थे, दूसरी तरफ उसके पड़ोस में एक परिवार रहता था, जा मा अपने बच्चों को गरम खाना खिला करी खुद खाती, और उसे लगता कि हर घर में यही होता होगा, चंचल अपने किसमत मान कर, यही कहती कि भगवान ने सारे दुख उसके ही हिस्से में डाले है, एक दिन वो बड़ी तेजी से घर के अंदर चली आई, क्या हुआ बहरिया, क्यों आदी तुफान सी चली आ रही है रही, उसकी दादी चिलानती हुई कहने लगी, तो वे मूँ धोकर कपड़े भी बदल आई थी, मा से खाना लेकर वो खाने बैठ गई, वो डर से शायद काप रही थी, तब ही उसकी मा चिलाई होगी, क्या कांड करके आई है रही तू, जो तुझे कमपन चड़ी है, शायद वो कोई जवाब नहीं दे पाई थी, तब ही उसकी मा तेज दाड़ी, मुह में दही जमा है क्या, करम जली, क्या हुआ बताती है या गरम चीमटा दागू तेरी जवान पर, उसका कमजोर कान इतना सोर बरदास्त नहीं कर पाता होगा, उसकी आखों के आगे, उसके सहमे से कदम घर की ओर बढ़ते हुए आ गए, और एक अजीब सी सिरन उसे हो रही थी, दादी भी चिलाई, एक तो बहरी उपर से बोलो भी तो भगवान ही समझ सके इसके, उसे भूक लगी थी, और वो सब की बाते सुन रही थी, मा का ध्यान उसके चेहरे पर गया, तो वो सकल से ही भूकी दीखी होगी, तभी तो आवाज सुनाई दी, पहले तू रोटी खाले, बाद में तेरी खबर लेती हो, और एक सगून सा भर गया था उसको, लगा मा के दिल में कुछ तो दया आई है, खाना खाकर जब बहरिया उठी, तो मा को अपनी बेटी का डर समझ आ गया, उसे अपने कमरे में ले गई और उसे सब समझाया, शायद उस दिन उसकी बहन ने भी प्यार से बात की थी, तबी तो वो अपनी बेहन के साथ अपने गालों पर आंसों से बनी लकीरे पहुचती हुई बाहर निकली थी, लड़की बड़ी हो गई है, ये समझा अगले दिन फिरॉक की जगे जब सलवार कमीज पहन कर बहरिया इसकूल जा रही थी, दो चार दिन उसके घर से उस पर चिलाने की आवाजे कम आई, तो लड़की के बुरे दिन बीत गए, ऐसा ही लड़की सोचने लगी, बड़ी बेटी होश्यार और सुन्दर थी, तो उसकी मा नहीं चाहती थी, उसकी बेटी चूले पर काम करके काली हो जाए, पर बहरिया तो जनम से ही काली रंगत लिये पैदा तो उसकी परवा किसी को नहीं थी, मा ही बच्चों में भेद करती है, तो बच्चे किसी और से क्या उम्मीद करेंगे, आसपड़ोस की लोग भी कहते, बहरिया की नईया पार होना तो मुस्किल है, घर के काम सीख लेगी, तो कल को भावियों की मदद करेगी, तो जिंदगी बिताना आसान हो जाएगा, वरना तो नरक बन जाएगी इसकी जिंदगी, मा को भी उनकी बात सही लगती थी, और उसको चंचल से जो काम लेना, उसकी मा का बढ़ता ही जा रहा था, ऐसा तो नहीं था, कि वे लोग गरीब थे, उनके पास कुछ नहीं था, घर का मुखिया, जो नंदनी का और चंचल का धादा था, वे फोज से रिटार हुआ था, जमीन भी थी, उपर से बच्चों के पिताजी फोज में उंचे पदबर थे, जब उनका देहन्त हुआ, घर भी अच्छा ही बना हुआ था, बस आंगन ही तो कच्चा था, जो लीपा पोता जाता था, बाकी तो सब पक्का ही बना था, चंचल के बुरे दिन दूर दूर तक खतम होते हुए नहीं दीख रहे थे, सब कुछ होते हुए भी चंचल को सूखे पत्ते और लकडियां लाने के लिए भेजा जाता, जबकि वो तो गैस चूला भी खरीद सकते थे, बड़ी बेहन नंदनी जो चंचल से दस साल बड़ी थी, उसकी बार भी हो गई थी, और एक पेपर देकर वैसिक्षा मित्र भी बन गई थी, जल्दी उसकी पास के गाउं से सगाई पक्की हो गई थी, लड़की की सरकारी नौकरी और उपर से खूबसूरत तो थी ही, लड़के वाले भी पैसे वाले थे, लड़का उतना सुन्दर तो नहीं, तब लड़कों की सुन्दरता इतने मायने नहीं रखती थी, जितना उनका घर, बहार और समाज में इज्जत मायने रखती थी, नंदनी की सगाई हो गई तो उससे कोई काम नहीं करवाया जाता और वो अपने रूप रंग को समारती रहती शिक्षा मितर का काम होता है टीचर की मदद करना कई बार हाजरी लगा कर घर आ जाती तो कई बार पहले ही अगले दिन के साइन कराती चेकिंग जादा होती नहीं थी सारे सरकारी स्कूलों को खासकर गामों में यही हाल था खैर एक दिन बेचारी चंचल ने उसकी एक क्रीम लगा ली अपने मुँ पर वो भी उसी के साथ पढ़ने वाली लड़की ने कहा कि इतनी काली है कोई क्रीम लगाया कर गोरे होने वाली तो बस लगा ली पर जब बेहन वापस आई तो उसको कोई महक आ गई होगी या क्रीम को जिस जगह से उठाया था वह ठीक से नहीं रखी होने पर उसे सक हुआ माई ने ये नहीं है कि उसे कैसे पता चला पर उसके बाद जो हुआ वो देख सुनकर दिल देल गया नंदनी ने पहले तो उसके मूँ को नौचा फिर दादी के पास ले गई उसके बालों से लगबग घसीटते हुए सब को बताया दादी ने लोहे की जंजीर से उस बच्ची को खूब मारा वही जंजीर जो आप लोग जानवरों की गले में पहनाते हैं उसकी चीके दूर दूर तक गई होंगी वह बेचारी चिला कर रह गई अरे क्या हो गया आज बहरिया जो इतनी जोरों से पीटी जा रही है पड़ोसी मन में सोच रहे थे उसको पिटवा कर बड़ी बेहन का दिल नहीं पसीजा दादी पूरा हपता उसे सारा दिन खेतों में काम करने और स्कूल नहीं जाने का फरमान सुना दिया था बेचारी मार की सजा से जुलस कर रह गई थी और दादी ने इतनी निर्दैता से उसे मारा था कि कोई जानवरों को भी न मारे फिर उसकी मा कहने लगी दादी को तो अपने पोते पोतियों से खूब प्यार होता है जो चंचल ने कौई ना कोई गल्ती की होगी फिर चंचल की माने अपनी सास की हां में हां मिलाई बेहन की शादी हो गई और वो पराए घर चली गई तो चंचल बहुत खुश थी कम से कम एक लड़की की दुस्मन तो कम हो गई चंचल जब आठवी में थी तब तक टूशन टीचर आता रहा था और बाद में खुद ही पढ़ लेती थी अच्छे नम्बरों से पास हो रही थी तो एक दो सहलियां भी बन गई हालांकि मजाक उडाने में वो सहलियां भी पीछे नहीं रहती थी फिर भी स्कूल से घर और घर से स्कूल अकेले नहीं आती थी दसवी में जाते ही चंचल इसकूल में दूसरे नमबर पर आई उसके खुसी में सामिल होने वाले उसके दो पेड़ थे नीम और नीबू का पेड़ फिर उसके गणपती जी भी थे अब वो सीख गई थी कि सब कुछ हस्ते हुए सहना कोई कुछ भी कहता वो मुस्कुराती रहती मुस्कुराने पर भी पीट दी जाती तब रोती नहीं थी शायद रो रोकर वो ठक गई थी बड़ा भाई कुछ कहे तो समझ भी आए पर छोटा भी जब तब उस पर हाथ उठा देता था बेटी की शादी कर माने चूले चौके से सन्यासी ले लिया था इसकूल जाने से पहले और आने के बाद घर के सब काम चंचल के हिस्से में थे किसी को चाय तो किसी को पानी देना किसी को कुछ देने के चक्कर में अक्सर उससे गलती हो जाती मजाक तो सब बनाना नहीं भूलते पर यह भूल जाते कि वो जल्दी जल्दी बोली गई बात नहीं समझती बस हाथ उठाने को सब तयार रहते घर का जो मुखिया था उसका दादा वो हुका गुडगुड़ाता रहता और आस पास की पंचायती तो करता पर अपने घर में एक निर्दोस बच्ची पर होने वाला अन्यायव रोक नहीं पाया पर साथ जरूर दिया गालियों से नवाजा जाता था उसे ऐसा कौन दादा होता है जो अपने खून को वो भी लड़की जात को गाली दे पर इस घर में तो होता ही था जो की रोज का काम था बड़ी बहन आती तो हालात और बिगड़ जाते चंचल के लिए लेकिन वो हस कर सब सह जाती चंचल को ग्यारवी पढ़ने के लिए भेजा गया आगे की पढ़ाई चल रही थी कि एक दिन अचानक चंचल के नाना और मामा एक परिवार के साथ घर पधारे और चंचल का रिस्ता पक्का कर दिया उसने चंचल की कमी छिपा ली गई लड़का भी पढ़ रहा था कुछ दिनों में शादी हो गई पंदरे सोले साल की चंचल की शादी हो गई और गौना करवा कर वे लोग लेकर नहीं गई चंचल की ससूर सहब समझदार थे उन्होंने कहा हमारी बहु को बीए हो जाने दो तब तक हमारा लड़का भी कुछ बन जाएगा तब गौना करेंगे वैसे तो पढ़ाया जाता या नहीं जाता पर अब लड़के वालोंने कहा तो पढ़ाना पढ़ा इस दोरान उस घर में बड़ी बहु आ गई यानि चंचल के बड़े भाई की विशादी हो गई बड़ा भाई बलराम जादा पढ़ा तो नहीं था पर अपना काम उसने अच्छे से जमा लिया था घर में बड़ी बहु आ गई तो सब बहुत खुश थे और जैसे की सब सोच रही थी चंचल की बड़ी बहु भी उनके जैसे निकली तो मेरा क्या होगा सादी में आगे आगे चंचल की बड़ी बहनी रही चंचल को चुपचाप रहने को कहा गया परिवार का कोई सदस्य नहीं चाहता था कि बहरी बेटी की वजे से कोई उनका मजाक बनाए सुरू के कुछ दिन तो बहु की खूब सेवा हुई प्यार दुलार हुआ फिर वही घर के कामों में वो रम गई चंचल चुपचाप अपनी भावी के साथ काम करती रहती पढ़ाई के साथ साथ घर के कामों में भी वह अवल हो रही थी चंचल वो कैई बार भावी को आराम करने को कहकर खुदी काम निप्टा देती भावी को अपनी ननंद की कमी का पता चली गया था उसे अपनी ननंद से थोड़ी हमदर्दी तो थी पर पती, देवर, सास, दादी सास वगेरा का उसके लिए जो रवया था वो बदल नहीं सकती थी सो वो विरोध भी नहीं कर पाती थी अब जो की चंचल की शादी तो हो चुकी थी सो उसकी भावी चोरी छिपपे उसको सजने समरने का सामान दे देती उसके ससुराल से भी हर तो हर पर उसके लिए खूब समान आता जिसे बड़ी बहन अपना हक जमा लेती और कहती ये काली बहरिया क्या करेगी इस सब का और एक दिन ऐसे ही कॉलिज जाते वक्त उसकी भावी ने उसे मेक अप करने का समान दे दिया जब वो कॉलिज से वापस आई तो उसकी बड़ी बहन भी अपने पती के साथ आई हुई थी और बहरिया का चेहरा देखकर उसकी बहन उसे गालिया देने लगी मा और बहन दोना उसे गालिया दे रही थी बाकी लड़कियां जिनकी शादी हो गई थी और गौने के इंतजार में थी वो तो खूब सज्टी समर्ती थी पर चंचल के लिए यह करना मना था चंचल की तकलीप को देखकर बुरा तो उसके आसपास वालों को भी अब लगने लगा था क्योंकि अब बहरिया कितनी कुशल है हर काम में नजर आ रहा था वो पढ़ाई में उनके बच्चों से आगे निकल गई थी कालिज में उसकी सहेलिया मोबाईल पर अपने पती से बाते किया करती तो उसका भी मन हुआ कि वो भी मोबाईल पर अपने पती से बात करे पानी बहुत बरस रहा था उस दिन उसके बड़े भाई भावी मा बेहन और छोटे भाई के पास भी मोबाईल था सो उसने मा से कहा कि मुझे भी मुबाइल दिला दो तो बदले में मिली मार और बेचारी आसुओं से भीगी हुई उसने चुप चाप मार और गालियां हमेशा की तरह खाली उसके ससराल से जब भी फौन आता तो चंचल से बात नहीं कराई जाती क्योंकि उसका जूट जो पकड़ा जाता चंचल को अक्सर कहा जाता कि जब गौना होकर हुआ जाएगी तो तेरी छे ननंद तेरा कचूमर निकाल देंगी जब पता चलेगा कि तू बहरी है और अगर व कूए में कूद जाना पर यहां वापिस मताना नतीजा यह हुआ साल बर रह गया था उसकी विदाई में और वो डर में जी रही थी उसके परिवार ने जो जूट बोला है वो सब के सामने आएगो तो क्या होगा बस इनी बातों से उसको इतना तोड दिया कि उसने अपनी ज दो तिन महीने ठीक से बीते फिर वही सब चालू हो गया उसी साल उसने बीए फर्ष्ट डिवीजन में पास किया तो खुसी का माहौल बन गया आखिर परिवार खुस होई गया विदाई का दिन भी नजदी का गया था और वो अपने उनी पेडों के साथ बाते करके अपने आपको हलका महसूस करती थी वो बेह डर के साए में जी रही थी बिदा होने से एक दिन पहले एक कपड़े में वो अपने पेड के कुछ पत्ते तोड़ ले गई और उन पत्तों के साथ ससुराल ले गई दहेज में सभी जरूरी चीजे दी गई बिदा कराकर उसके ससुर पह पिलकर एक ही जगे रहते थे उनके चूले अलग थे पर आंगन एक ही था चंचल की आखों में डर साफ देखा जा रहा था सब लोग कुछ ना कुछ बोलते चले जा रहे थे चंचल को कुछ समझ नहीं आ रहा था उसे कुछ रस में करवा कर कमरे में भेज दिया गया वो रंग साफ लग रहा था वो बहुत देर तक बोलता रहा और चंचल उसकी बास समझ नहीं पा रही थी सो चुपचाप सुनती रही वो उसके बारे में उसके सौक उसके पसंद के रंग पूछ रहा था वो सुन नहीं पाई एक नया सा रिस्ता जिसकी जानकारी बड़ी बेहन या भावी को देनी चाहिये थी किसी ने कुछ नहीं समझाया नहीं तो नतीजा क्या निकलता पती को लगा कि जो चंचल ये रिस्ता बनाना नहीं चाहती सो अगले ही दिन वो नाराज होकर सहर चला गया वापिस अपनी नौकरी पर शादी के दो दिन बाद उसकी दो सादी स सुन पाने की वज़े से चुपी ही रहती तो कैई बड़ी बूड़ी और ते उससे नाराज हो गई ससुर जी में भी धहरिया था उन्होंने अपनी एक बेटी और बेटे के साथ चंचल को सहर भेज दिया उसके पती के पास कुछ दिन बाद सास ससुर भी आ गए जूटा जा होई तो सास तो फिर भी पराई थी ताने और त्रिसकार सब यहां भी उसे मिलता रहा ससुर जी अपने समदियों से नाराज थे पर वो चंचल को कुछ नहीं कहकर उसका दाखिला बेड में करवा जाए जो चंचल के ससुराल में सब लोग बहुत पड़े लिखे थे यह बात तो चंचल को यहां आकर पता चली थी मायके की मार और गालियों से तो वो निकल आई थी पर ससुराल में मिलने वाले तानों से बच पाना नामुमकिन काम था एक बात तो अच्छी हुई थी वो यह की ससुर जी जो थे उसके उसमें आतम विस्वास उन्होंने भर दिया था वो अपनी कमी को दूर नहीं कर सकती थी पर सब की पसंद नास पसंद जान कर सब काम समय पर करती रहती, कोई कुछ भी कहता तो वो हस देती, दीरे दीरे उसके पती का मन बदल रहा था, वो चंचल की तकलीब को समझने लगा, बाते लिखकर होने लगे, मोबाइल पर संदेश होने लगे, तो कुछ बहतर हो रहा था, उसका पती उसे बहुत बड़े डॉक्टर के पास ले गया, तो डॉक्टर ने बताया कि जादा कुछ तो नहीं किया जा सकता, क्यो कि जिस कान का आपरेशन रह गया था, अगर समय से उसका आपरेशन हो जाता, तो सुधार समभव था, अब उस कान की हड़ी गल चुकी थी, कि आपरेशन से तो होई नहीं सकता, साथ ही कान की मसीन भी इस्तमाल नहीं किया जा सकता। दीरे दीरे ही सही पर चंचल और उसके पती में नजदीकियां बढ़ रही थी। एक बार संकोच खतम हुआ तो चंचल ने अपने पती पर विश्वास करके उसे घर और परिवार की सब बाते बतला दी। अपनी आप बीती सुनाकर उसके पती ने उसका हर कदम पर साथ देने का वाधा किया। घर में जो भी थोड़ा तनाव था वो कम होने लगा। पर चंचल की सास ने देखा। उसका बेटा अपनी पतनी के साथ खुस है तो उन्होंने पूरे दिल से चंचल को अपना लिया। घ बीएड के बाद चंचल नौकरी तो कर सकती थी पर उसका पती या घर में किसी को भी कोई इतराज नहीं था पर चंचल को लगता कि उसका कम सुनना और बातों को जल्दी नहीं समझ पाना किसी काम को करने में बाधा बनेंगे इए सो उसने नौकरी नहीं करने का फैसला किया उसके फैसले को सबने सम्मान किया और चंचल भी खुश थी जब वो अपने ससुराल वाले उसके गाउं अपने गाउं जाती या रिस्तेदार आते तो बातों ही बातों में उसे सुना जाते पर चंचल अंसुना करके अपने रिस्तेदारों की खातिरदारी में लगी रहती उसका पती कॉलेज में प्रोफेसर था और घर के लोग कोशिस करते कि सब चंचल से बात करें तो बहुत जल्दी जल्दी ना बोलें जिससे वो बात को ठीक से समझ सके घर में तेज आवाज में कोई टीवी नहीं चलाता था और ना ही तेज आवाज में बूला जाता था साथ ससुर आते जाते रहते एक ननन्द और देवर उसके पास ही रहते थे क्योंकि दोनों ही पढ़ रहे थे कभी कवार उसका पती अपने साथ चंचल को उसके माई के मिला कर लाते पर अकेले हुआ छोड़ कर नहीं आता दामाद जी का वैवार उनकी बेटी के साथ अच्छा देखकर चंचल की मा और भाईयों का वैवार भी बदल रहा था एक बार चंचल को उसके छोटे भाईय ने उसके पती के सामने दीदी या ना बोलकर उसको बहरिया कह दिया तो उसके पती को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने पूरे परिवार को खूब सुनाया जिससे सब भूल कर भी उसे बहरिया के नाम से अब नहीं बुलाते थे उसकी बड़ी बहन नंदनी जो अपनी छोटी बहन की जिंदगी में आये बदलाव उससे छुपा नहीं था एक तो पहले से उसकी शादी इतने पड़े लिखे परिवार और सहर में होने से बड़ी बहन उससर चिड़ कर बैठी थी उपर से भाईयों के तेवर भी बदल रहे थे आये दिन अपनी मा के कान जो वह चंचल और उसकी बड़ी भावी के खिलाब भरती रहती जिसका नतीज़ा यह हुआ कि वह अपनी भावी का जीना दुर्बर करवा कर ही मानी इधर चंचल को पता चला कि वो मा बनने वाली है तो उसका पती और परिवार के सब लोग बेसबरी से आने वाले नन्ने महमान का इंतजार करने लगे और चंचल अब खुद एक छोटे से बच्चे की मा बनने वाली थी उधर चंचल के छोटे भाई की शादी पक्की हो गई थी चंचल के दोनों भाईयों का काम अच्छा चल रहा था तो घर में सभी सुविदाएं और बड़ी कार सब कुछ था तो रिस्ता भी संपन परिवार में हुआ था चंचल इस सादी में सामिल नहीं हो पाई फिर भी चंचल के कहनें पर उसका पती, अपने भाई और पिताजी के साथ सादी में सामिल होने के लिए आए चंचल का मन अंधर से बहुत डरा हुआ था उसे लग रहा था उसके बच्चे में उसकी तरह कमी हुई तो क्या होगा वो कैई बार यही बात अपने डॉक्टरनीस को भी कहती और अपने पती से भी दौनाई उसे समझाते रहते कि सब ठीक होगा तुमें ऐसी कोई कमी नहीं है जो बच्चे में हो जाए तुमारा इलाज समय पर होता तो तुमें भी इतनी तकलीप नहीं उठानी पड़ती सब के समझाने से वो मान तो लेती पर उसकी घवराट जो कम नहीं हो रही थी उसकी सास उससे कहती कि रामायन पढ़ा करो सुन्दर कांड पढ़ोगी तो मन सान्थ होगा और बच्चा भी हुश्यार बनेगा वो सब करती जो उसे करने को कहा जाती सही वक्त आने पर चंचल ने एक प्यारे से बेटे को जनम दिया बच्चा बिल्कुल ठीक ठाक था चंचल बहुत खुस थी मायके और सस्राल वालों को खुसिया मनाने का मौका मिल गया था सब को खुस देखका चंचल भी फूली नहीं समा रही थी चंचल की ससुर जी ने बड़ा बहुत बड़ा आयोजन किया था सभी को बुलाया गया जोती के भाईयों ने कोई कमी नहीं छोड़ी उसका पती कॉलिस से आते ही बच्चे के आसपास ही रहता सवा महिने बाद चंचल का भाई उसे और अपने भानजे को लेने आ गया चंचल का पती नहीं चाहता था कि चंचल हुआ जाएदा दिन के लिए जाए क्योंकि चंचल काहा मन करता था कि वह आँ जाए पर इस बार उसका मन भी कर रहा था अपने माईके जाने का आकिर उसके भी तो एक भतीजी और भतीजा है सो वो खुसी-खुसी भाई के साथ माईके चली गई और उसके चेहरे की चमक बहुत कुछ कह रही थी माय के में क्योंकि वे बहुत ही संतुष्ट थी उसके भविश्य के लिए जो चंचल घर आई तो खुसी खुसी थी पर घर का माहौल वही पहले वाला मतलब तनाव वाला लग रहा था अकेला मौका पाते ही उसने अपनी भावी से पूछा तो वो रो दी उसने बताया कि जो उसकी बड़ी नंदनी है वे हर वक्त जो उसकी मा को उनकी बहुँँ के खिलाब बढ़काती रहती है तो मा घर में कलेश करती रहती है छोटी वाली एक हपता हिया रहती है और एक महीना माई के तो चंचल का मन दुखी हो गया चंचल की कहानी को दोराया जाना देख रही थी बड़ी भावी की बात बात पर ताने और गालियां देना मा को खुसी देता था मा का वेवार जादा अच्छा तो चंचल के साथ भी नहीं था वो तो कहती कि तू अपनी भावी को हमारे खिलाब कान भरती है चंचल की माई के आने की खुसी काफूर हो गई थी उसके भतीजा और एक छोटी सी भतीजी हर वक्त डरे डरे रहते थे चंचल की मा को अपने पोते पोती भी अच्छे नहीं लगते थे बड़ा भाई सब देख सुनकर चुपी रहता था मा से अलग होकर वो नहीं रह सकता था चंचल का दम घुट रहा था मायके में बाकी की कसर उसकी बड़ी बेहन ने आकर पूरी कर दी थी वही पुरानी बाते गालियां और मजाक उडाना और ताने देना उसकी जलन दिखा रहा था उसे उमीद नहीं थी कि चंचल के दिन फिर जाएंगे जो उससे बरदास्त नहीं हो रहा था यह बात चंचल की भी समझ गई थी एक हपते बाद ही चंचल का पती का मेसेज करके कह दिया कि मुझे हैंसे लेकर चले जाओ और वो दो दिन बाद किसी को कुछ भी बताए उसका पती उसे लेने आ गया चंचल अपनी तैयारी उसने पूरी कर रखी थी चंचल अपने घर आ गई घर आकर उसने चैन की सांस ली उसके पती ने अपने पिताजी के साथ मिलकर सब बाई बेनों को अच्छे से पढ़ा लिखा कर सब की शादी करवा कर अपनी जिम्मेदारी पूरी कर चुका था उसके पिताजी अब रिटायर हो गए थे वो उन्हें अपने पास ले आया छोटे बच्चे जो बच्चा था वैस उसका नाम सुभम था वो दादा दादी को उसे भरपूर प्यार मिल रहा था चंचल का पती चाहता था कि चंचल भी अपनी कमी को भूल कर किसी काम में लग जाये तो अच्छा है चंचल की कंप्यूटर सीखने का मन था तो उसको उसका एडविशन एक कोचिंग सेंटर में करवा दिया गया सबसे अच्छी बात तो यह थी कि चंचल की परिशानी को समझ कर उसकी मदद सब कर रहे थे चंचल ने एक बार फिर बाहर की दुनिया में कदम रखा था वो डरी हुई नहीं थी अपनी कमी को कहने में संकोच नहीं हो रहा था वो यह सब उसके पती के प्यार की वज़े से हो पाया था चंचल ने अब कंप्योटर सीख लिया था वो बहुत खुस थी अपने मन की इच्छा को पूरी करके उसके पती ने उसके लिए कोई न कोई किताब ले आता जिससे खाली वक्त में वो बेकार कुछ ना सोच कर अपना साहित्य पढ़े उसका बेटा सारा दिन अपने दादा दादी के साथ ही खेलता और खाता तो वो निश्चिन थी रहती सुभम उसके बेटे का नाम था जो तीन साल का हो चुका था और वे फिर से एक बार मा बनने वाली थी उसकी पती की इच्छा थी कि एक बेटी और हो जाए तो परिवार पूरा हो जाए सास सुसुर का तो मानना था जो भी बच्चा हो वो स्वस्त और तंद्रुस्त हो चंचल फिर घबरा रही थी उसको इसकी चिंता नहीं थी कि बेटी होगी या बेटा उसको तो बस फिर वही चिंता सता रही थी आने वाले बच्चे में कोई कमी ना हो इस बार पूरे समय चंचल की तविय ठीक नहीं रही सास बहुत ध्यान रखती पर बिमार होई जाती सासुमा रोज ही नजर उतारा करती सबी उसका ख्याल रख रहे थे पहना जाने क्यों उसका मन ठीक नहीं रहता था उसके पती और उसके ससुर ने कहा अगर बहु का मन या नहीं लग रहा है तो बहु से पूछलो कहीं माय के जाने को तो मन नहीं कर रहा है तो चंचल के पती ने चंचल से पूछा तुम्हें अपने माय के जाने का मन है तो छोड़ाता हूँ चंचल घवरा कर बोली नहीं नहीं मुझे नहीं जाना है माय के किसी ने मुझे या मेरे बच्चे को कुछ कर दिया तो उसका पती उसकी बात सुनकर हैरान हो गया उसने बहुत प्यार से पूछा, चंचल क्या बात है, तुम इतना परिशान क्यों रहती हो, कोई बात है तो मुझे बताओ, मैं हूँ न तुमारे साथ, चंचल ने हिम्मत जुटा कर कहा, बड़ी दीदी और मा दोनों भावियों को बहुत परिशान करती है, क्योंकि वो मेरे स अच्छी तरह बाते करती हैं, और बड़ी दीदी के गुसे की वजह से, वो उनसे बात नहीं करती, घर में रोज कलेस रहने लगा है, तो छोटी भावी हमेशा के लिए अपने माई के चली गई है, उसके पती ने उसकी बात ध्यान से सुनी, फिर बोला, यह सब तुम अपन अंदर समेटी हो, पहले ही बता देती, तो तुमारी छोटी भावी आ जाएंगी वापस, तुम परेशान ना हो, तब चंचलने का नहीं नहीं, यह बात नहीं है, वहां घर में जब से मेरी मा और दीदी को पता चला है, कि मैं फिर से मा बनने वाली हूं, तो दीदी गुसे म मैं सुक से नहीं रहने दूँगी, जहर दे कर मार दूँगी उसे और उसके बच्चे को, मुझे यह बात बड़ी भावी ने बताई थी, और कहा था, कि यहां मता आना तुम, अब आप बताओ, क्या मैं गलती कर रही हूं, क्या गलती है मेरी, जो मेरे लिए ऐसा बोल रही ह उसके पती ने उसकी बात सुनकर बड़ा हैरान रह गया, कोई मा, बेहन अपने खून से इतनी नफरत कैसे कर सकते हैं, बस वह हैरान था, क्योंकि वह कहने लगा, उसने बड़ी प्यार से चंचल को समझाया, कि तुम बेकार की चिंता मत करो, यहां ना तो तुमारी बेहन है और नहीं तुमारी मा, मेरे होते हुए तुमारे और हमारे बच्चों को कोई नुकसान नहीं पहुचा सकता, बस तुम खुश रहो, आज के बाद तुम वो सब न सोचकर अच्छा पढ़ने में ध्यान दोगी, तो नहीं तुमें माईके की याद आएगी, और नहीं तुमें माईके में अकेले रहने दूँगा, अपने पती के आस्वासन, जो पती का आस्वासन काम कर गया, उसके पती ने अपनी मा, पिता को समझा दिया, कि जो चंचल को माईके नहीं जाना है, और अब उसे अकेले रहने को कभी नहीं भेजना है, चाए कुछ भी हो जाए, चंचल की तबित समलने लगी वो अपने आपको घर के काम में लगाए रखती फिर सास के पास बैठ जाती और उससे कुछ ना कुछ बताती रहती अपने पूरे टाइम पर चंचल ने एक सुन्दर सी बिटिया को जनम दिया उसका पती तो मन की मुराद पूरी हो गई थी उसकी और दा अचे खुश थे उसके ससुर ने चंचल के मायके में भी फौन करके बता दिया था कि बेटी हुई है और बड़ी सुन्दर है सुबम बहुत खुश था क्योंकि दादा दादी ने बताया सुबम बड़ा भाई जो बन गया है वो अपनी बेहन का ध्यान रखा करेगा बस फिर किसी को भी बच्ची को गोद में नहीं ठाले देता हमेशा उसके पास ही बैठा रहता वो कुछी दिन में बड़े भाई की तरह जो बहवार करने लगाता चुपचा बैठकर खाना खा लेता किसी बात की जिद नहीं करता नाहीं जादा सोर मचाता दादा दादी ने पहले उ बच्चों के साथ आए वापिस जाने से पहले वो चंचल की साथ से पूछ रहे थे कि वो चंचल को लेने कब आए तो चंचल की ससुर जी ने कहा चंचल और उसके स्वेराज इखटे ही आएंगे दोनों पती पतनी है और एक दिन रुक कर वापिस आ जाएंगे सुब हम को इ अभी अभी डाला है तो उसकी आदत बनी रहनी चाहिए भाई साब आपकी बात तो ठीक है पर चंचल कुछ दिन मायके में रह लेगी तो उसका मन बहल जाएगा चंचल की मा ने कहा तो चंचल की ससुर जी जवाब देना सही नहीं समझ कर उन्होंने स्वराज को चंचल के पती था पर स्वराज बोला चंचल और बच्चों के बिना हम सब का मन नहीं लगता इसलिए हम दोनों साथ आएंगे आप सापसे मिलने के लिए एक दो दिन जरूर रुक लेंगे हम उससे जायदा नहीं रुका जाएगा दामाद के मना करने के बाद भी वे लोग कुछ नहीं कह पाए पर जो उसकी बेहन थी उसको खूब जलन हो रही थी क्योंकि उसका पती तो कभी मना ही नहीं करता और जब तब आ जाती है सरकारी नौकरी में कोई जाच तो होती नहीं है तो बस आ जाती है मायके में हुआप पूरे ठाट से रहने के लिए बड़ी बेहन नंदनी को उसकी खुसियां बरदास नहीं हो रही थी, तो इसका मतलब ये बिलकुल नहीं था, कि चंचल खुस रहना छोड़ दे, पहले की बात अलग थी, पर अब तो उसका पती उसके साथ था, वो दीरे दीरे अपने परिवार में ही रम गई, उसने कभी भी नहीं कहा कि उसे माई के जाना है, चंचल अपने बेटे सुभम और बेटी सुहानी, और पती स्वराज और अपने साथ ससुर के साथ बहुत खुस रहती थी, ननदे वगेरा भी बीच बीच में आती रहती, चंचल सब का बहुत सम्मान करती थी, तो सब खुस होते और चंचल का आदर बढ़ रहा था, अपने ससुराल में सुभम स्कूल जाने लगा था, और सुहानी मा से जादा दादा दादी के साथ ही चिपकी रहती थी, चंचल कुछ काम करना चाहती थी, कोई ऐसा काम जिससे उसकी कमी की वज़े से कोई दिक्कत ना आए, उसका पती भी उसकी मन की बात को समझता था, बस वो समझ नहीं पा रहा था, कि ऐसा कौन सा काम वो चंचल को बताए, जिससे वो घर पर रह करी, कोई काम करे और खुस रहे, एक दिन चंचल का पती कॉलिज से वापिस आया तो उसने देखा चंचल कोई खिलोना बना रही है उसने चंचल को कहा कि इतनी मैंनत क्यों कर रही है मारकिट से ले आएंगे तो वो बोली मारकिट में खाज एक हजार रुपे की है मैं इसे 200-300 में बना सकती हूँ उसके पती ने का ठीक है पर देखना कि बाजार जैसी बने नहीं तो मेरी प्यारी बिटिया इसके साथ नहीं खेलेगी पती की बात सुनकर चंचल मुस्कुरा दी अगले दिन उसका पती घर आया तो अपनी बेटी को अपनी गुडिया के साथ इसकी बेटी खेल रही थी क्या बात है फिर ले आई तुम बाजार से एक हजार रुपे की गुडिया बेटे की बात सुनकर चंचल की ससुर भोले नहीं बेटा यह तो इसकी माने बनाई है चंचल का पती गुडिया देखकर हैरान हो गया बहुत सपाई से जो चंचल ने गुडिया बनाई थी चंचल तुमने तो कमाल कर दिया चलो मेरे साथ अभी बाजार चलो और जो भी सामान तुमें चाहिए वो लेकर आते हैं और तुम और भी खिलोने बनाओ अपने पती की बास सुनका चंचल मुस्करा दी और कहने लगी हम संडे को चलेंगे तब तक मैं लिष्ट भी बना लूँगी चंचल वो सब अपनी बेटी के लिए जुटाना चाहती थी जिन से वो खुद बच्पन में खेलना चाहती थी बच्चों और घर के कामों से जब भी थोड़ा बहुत वक्त मिलता वो कुछ ना कुछ बनाने लगती सास ससुर भी उसकी जितनी हो सकती थी मदद करते आस पास के बच्चेओं वगेरा के जनम दिन पर वो बहुत अच्छे अच्छे खिलोने बना कर उन्हें गिफ्ट देती सब बहुत खुस होते थे धीरे धीरे घर और रिस्तेदारों के ही इतने ओरडर मिलने लगे कि वो हर वक्त काम में लगी रहती वो भूल गई थी अपनी सारी तकलीपें बस खिलोनों में खो गई थी के पती ने उसको समझाया कि अगर सब तुम से खिलोनों के पैसे पूछें तो तुम कम से कम अपनी मेहनत और सामान की कीमत तो लिया करो वो कहती कि ऐसे अच्छा नहीं लगता पर फिर जो चंचल को उसके ससुर जी ने भी समझाया कि बेटा इस काम को आगे बढ़ाना है तो तुम इतनी काबिल तो हो तो लोगों के सामने तुम्हारा टैलेंट भी आना चाहिए और फिर तुम आतम निर्भर भी बन जाओगी और हम सब को भी बहुत खुसी होगी चंचल को बहुत जल्दी नहीं थी कि कुछ करने के लिए इसलिए उसने अब तक थोड़ा बहुत किया था जब तक उसकी बेटी भी अब स्कूल जाने लगी थी उसके पती ने तब तक किसी से बात कर ली थी किसी दुकानदार से शायद और चंचल के खिलोने रखने की रखने पर जो चंचल ने किसी दुकान पर अपने खिलोने रखने से मना कर दिया उसे लगता था इससे खिलोने महंगे हो जाएंगे तो वो सब नहीं खरीद पाएंगे जो लोग गरीब हैं, इन सालों में चंचल हमेशा अपने पती के साथ ही माई के जाती थी, अगले दिन वापिस आ जाती थी, ना जाने मा का सभाव बदला और ना ही बेहन का, चंचल के काम की तारीफ उनके मन की जलन को और भड़का रही थी, बस चंचल के दोनों भाई बहु पती देख कर चंचल के माई के वालों को देख कर जितना मन दुखी होता था, अब उतनी ही जायदा खुसी चंचल को अपने ससुराल में होती थी, और उसके खुबसूरत परिवार और उसके पती का साथ देना चंचल की जिंदगी में खुसिया भर गया था, स्वेराज और उसके पापा की कोशी से रंग जरूर लाएंगी, इसका स्वराज को पूरा यकीन था। चंचल को बच्चों की चिंता सास के होते हुए तो बिल्कुल नहीं थी। चंचल उनको शाम को पढ़ाती और उनका हॉंबर कराती। अगर चंचल बिजी होती, काम में लगी हुई होती, तो बच्चों के दादा जी उन्हें पढ़ाने बैठ जाते। कुल मिला कर आपसी सहोग से सब काम आराम से हो जाते थे। चित्रा सवराज के साथ काम करती थी। एक दिन चित्रा अपनी मा को बड़ी मुश्किल से राजी कर पाई थी। सवराज के घर आने के लिए। सवराज ने सबसे चित्रा और उसकी मम्मी का परीचे कराया। तो चंचल सब के लिए चाय नास्ता बनाने चली गई। और सवराज ने उन्हें चंचल के बनाये हुए खिलो ने दिखा दिये। सवराज के परिवियार से मिलकर जो चंचल, चित्रा की मा थोड़ी सहज हो गई थी। और जब उसके पापा ने चंचल के बारे में बताया तो वो एब इसवास से चंचल को मुस्कुराते हुए और चायद सर्व करते हुए देखने लगी स्वेराज ने चित्रा की मा को कहा अगर वो कुछ काम करना चाहती हैं तो चित्रा से भी सीख लें उसकी मदद भी हो जाएगी बदले में उन्हें सैलरी भी मिलेगी और एक नया हुनर भी सीख जाएगी चित्रा और उसकी मा को स्वेराज की बात बहुत अच्छी लगी और वे बहुत खुस हुए स्वेराज सर का सुझाब सुनका चित्रा की मा सुनन्दा की आँखे तो चमकी गई शायद बिमारी ने उनके ओपर से विस्वासी खतम कर डाला था तब ही तो उसे कोई काम मिल नहीं सकता था यही सोचकर वे खुसी दीखी और कहने लगी मुझे कब से आना है सर सुनन्दा ने पूछा जो चित्रा की मा थी तो स्वेराज के पापा ने मुस्कुरा कर कहा आप बेसक कल से आ जाईए आप वे दौनों मा बेटी हुआ से चली गई सुनन्दा बोल कर गई थी कि वो अगले दिन से सुभ़े दस बजे तक आ जाएगी दोनों मा बेटी स्वेराज को धन्यवाद बोल कर आभार परगट कर रही थी स्वेराज भी खुस था कि चंचल के आसपास लोग आ रहे हैं तब ही तो वह भी सुरक्षित महसूस करेगी अगर सब आदमी स्वेराज की तरह सोचने लग जाएं तो कोई किसी मा बेहन पत्नी या बेटी अपने आपको पेक्षित नहीं समझेगी ऐसा सोचना तो लगता है कलपना से ही संभव है सस्ट में बहुत गंदलासा है हमारा समाज औरती औरत की सबसे बड़ी दुस्मन होती है आदमियों कोई सिर्फ दोस देना ठीक नहीं है अगले दिन सुननदा अपने टाइम पर चंचल के घर पहुँच गई चंचल ने उसका खुले दिल से स्वागत किया और उसको अपने साथ लेकर काम करने बैठ गई कुछ दिनों की भाग दोड़ करके एक छोटी सी दुखान आखिर उन्हें मिली गई और बाजार में उन्होंने अपना काम सुरू कर दिया सुराज और उनके पापा ने दुखान फाइनल करके एडवांस भी दे दिया सबसे अच्छी बात तो यह थी कि उसमें कोई और काम करवाने की जरूरत ही नहीं थी रैक, सोके, सब कुछ बना हुआ था बस एक छोटा सा टेवल और कुरसी की जरूरत थी दुकान में पेंट वगेरा दुकान मालिक ने करवा दिया था उदा चंचल के पास सुननदा के साथ दो तीन औरतों ने भी खिलोने बनाना सीखने में रूची दिखाई तो चंचल ने हाँ कर दी, सीखते सिकाते चंचल का काम भी हो रहा था वो किसी को अपना समान लाने को नहीं कहती, सब कुछ खुद देती, जिसे उसका बिना पैसे खर्च किये सीखना भी हो गया और दुकान के लिए खिलोने भी बन गए, अब बारी थी दुकान का नाम सोचने की और उसमें बाजी मारी बच्चों की दादी ने, उन्होंने कहा कि दुकान का नाम खिलोने वाला होनी चाहिए तो बस चंचल ने भी कह दिया कि वही नाम रखा जाएगा एक अच्छा सा दिन देखकर हवन करवा कर दुकान का सुब महुरत हो गया चंचल के सस्वराल वालों ने सब को भुलाया था स्वराज और चंचल नहीं चाहते थे कि उसके माईके वाले आए पर स्वराज ने के जो पापा थे उनके माईके में उसकी बहन को भी आने के लिए कहा था उसकी बड़ी भावी भाई आये थे बेहन नहीं आ पाई थी उसकी सास की तब्यत खराब थी चंचल मनी मन खुश थी मा और बेहन के ना आने से सब कुछ बहुत अच्छे से निपट गया पहले दिन ठीक अच्छा रिस्पॉंस मिला उसकी दुकान को सुवराज बहुत खुश था क्योंकि चंचल खुश थी अपने सपने को साकार होते देखकर चंचल ने एक कदम रख दिया था बिजनिस की दुनिया में सबके साथ में बहुत खुश था और चंचल ने खिलोनों की कीमत बाजिव रखी थी फिर उसने एक बोर्ड बनवाया कि ओडर पर स्पेसल खिलोने भी बनाई जाते हैं बस एक हपता पहले ओडर देना होगा जिन ओड़तों उसने यह काम सिकाया था उन्हें चंचल ने काम भी दे दिया सिरु सिरु में सब अपने अपने घर ले जाती और बना कर लाती फिर धीरे धीरे एक जगा किराये पर ले ली वहीं मसीने और सामान रख दिया गया और लोग वहीं काम करने लगे, चंचल के पास दिमाग की कमी नहीं थी, उसने ऑनलाइन भी अपने खिलोने बेचने शुरू कर दिये, स्वयराज ने अपने बेटे सुमम और बेटी स्वानी को होस्टल में डाल दिया, क्योंकि वो चाहता था कि बच्चे अनुसासन में रहना सीखें और बहतर भविश्य अपना बना सके, सी बीच चंचल के सास ससुर का देहांत हो गया, एक साल में ही दोनों लोग चलवसे, चंचल अकेली हो गई, ऐसे में चित्रा की मा सुननदा ने, चित्रा की मा सुननदा ने जो चंचल को संभाला, चित्रा ने बहुत अच्छे स काम संभाल लिया था, उसने आगे की पढ़ाई भी चालू रखी थी, दुकान संभालना भी पर स्वराज चाहता था, कि वो अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे, इसलिए उसने सुननदा को काम संभालने के लिए कहा, सुननदा पढ़ी लिखी औरत थी, सब कुछ मैनेज करना उसने जल्दी सीख लिया था, चंचल के साथ काम करते हुए वो इतना तो समझ गई थी, कि कोई कमी इतनी बड़ी नहीं होती, कि इनसान उससे जीत ना पाए, बस कमी हमारी सोच में नहीं होनी चाहिए, चंचल का अपने माई के इसे रिस्ता बरकरार है, ना उसकी मा बदली है, और ना ही बेहन बदली, उसे और उसके बच्चों के प्यार करने वाला मामा मामी तो है, जिनकी वज़े से वो रिस्ता रखे हुए है, सुननदा और चंचल अपना बिजनेस आज खूब अच्छे से चला रही थी, स्वेराज कॉलेज और बिजनेस दोनों देख रही थे पर काम काफी चंचल ने ही संभाल लिया था, बच्चे स्कूल से निकल कर अब कॉलेज में आ गए थे, सुभम डॉक्टर बनेगा और वो भी एंटी का, वो चाहता है कि उसकी मा जैसे किसी को दुख सहना ना पड़े, स्वानी पापा की परी थी, वो अपने पापा की तरह या लेक्षरार बनना चाहती है, मा बाप ही तो बच्चों के भविश्य की नीव होते हैं, स्वानी किसी और चंचल को बहरिया नहीं बनता देख सकती है, कैई संस्ताओं से जुड़ी हुई है और सारी कम्यों की वज़े से उपेक्षित बच्चों को सहरा देने लगी, और जो स्वेराज अपनी जिंदगी के हर पल को जी रहे हैं, चंचल भी बहुत खुस है, बहरिया से चंचल तक का सपर बहुत मुस्किल था, पर मुस्किलों से जो लड़ जाता है, जीत हमेशा उसी की होती है, दोस्तों, अगर आपके आस पास भी कोई ऐसे इनसान है, तो नज नजर नहीं आ रही है, उसे बोल सक कर उसे तसली दें, और उसके जो उसे अच्छे से अच्छा उसके भविश्या को बनाने की कोशिस करें, ताकि कोई भी अपनी सारीरिक कमी के कारण आतम हत्या जैसा जगन्या पराध ना करें, दोस्तों, किसी की सारीरिक कमी के लिए तान गाली देना सोभा नहीं देता है उसे उसाहित करें ताकि वह भी अपने जीवन को सही तरीके से जीए उसकी सहायता करें उसको जीने की प्रेड़ना दे ताकि वह भी इस दुनिया में अपनी जिंदगी खुसी-खुसी जीए अगर दोस्तों आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक करें सबस्क्राइब करें और शेयर करें रादे रादे